साठ रुपए में मिलने वाला होटल restaurant Ka LACCHA PYAAZ आज बनाएंगे पंद्रह से बीस रुपए में। तो देखो, सबसे पहले मैंने ले लिया है pyaaz और pyaaz को मैंने काट दिया है रिंग शेप में। इस तरह से काटने के बाद इसके लेयर अलग कर लेना है। फिर मैंने इसे डाल दिया है ठंडे ठंडे पानी में ताकि काफ़ी लंबे वक्त तक ये क्रिस्पी बने रहे। फिर इसे पानी से निकाल कर मैं इसमें डाल दे रहा हूँ लाल मिर्च पाउडर, काला नमक, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर भी और चाट मसाला। थोड़ा सा मैंने इस पर धनिया भी डाल दिया है और साथ में नींबू। नींबू मैंने डाल दिया है आधा निचोड़ के। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और निकाल लेंगे।